CAA और NRC को लेकर बीजेपी लगातार जन जागरण अभियान चला रही है और लोगों को जागरूक करने का काम कर रही है। वहीं विपक्षी पार्टियां लगातार सरकार पर हमला बोल रही हैं। इस पर मोशिन रजा का साफ कहना है कि CAA और NRC को लेकर मुस्लिम समाज में लगातार झूठ फैलाया जा रहा है। ये नागरिकता देने का कानून है, ना कि लेने का।
ये और NRC को लेकर भारतीय जनता पार्टी लगातार अपना जन जागरण अभियान चला रही है। इसी में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री Mohsin Raza भी लोगों से लगातार अपील कर रहे हैं कि किसी तरह के कंफ्यूजन में ना आए और अपने विवेक का इस्तेमाल करें। इसी में हमारे साथ ज्यादा बात करने के लिए मौजूद हैं मंत्री Mohsin Raza जी। किस तरह से देखते हैं सर CAA और NRC को लेकर लगातार सर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, आप भी सर एक अपील कर रहे हैं, लगता कहीं ना कहीं से क्या कमी देख रहे हैं सर?
देखिए, वही लोग हैं जो लोगों ने आज तक मुसलमानों के वोट बैंक पर रोटी सेकी है, वही गुमराह करने निकले हुए हैं। और एक बात आपने कही कि CAA और NRC, NRC का भी कोई इशू ही नहीं है। NRC तो अभी डिस्कस ही नहीं हुआ है। NRC की बात आपने जो उठाई वो है ही नहीं। मेन मामला है CAA का, जो नागरिकता संशोधन कानून जो बना है उसके बारे में लोगों को जागरूक करना, उसके बारे में लोगों को बताना। अब चूंकि मुस्लिम समाज में यह भ्रांति फैलाई जा रही है कि यह कानून आपके लिए बन रहा है और आपको इससे बाहर निकाल दिया जाएगा, इसमें किसी तरह की, अब एक चीज और कही गई कि साहब हम देश में रहने के लिए सबूत देंगे, तो हम ये कह रहे हैं कि जो लोग गुमराह कर रहे हैं उनको हम बताना चाहते हैं कि हमारी शरीयत में भी दो एविडेंस होते हैं, दो गवाह मांगे जाते हैं और कानून भी देश का हमारा दो गवाह मांगता है। तो ये हम जब कोई अपना पत्र भरते हैं एमएलसी के लिए या मंत्री पद के लिए, तो उसमें भी हमको कोई ना कोई पत्र भर में गवाही देना पड़ती है। तो ये कोई ऐसी चीज नहीं, एक नॉर्मल प्रक्रिया है। और तमाम सी चीजें जो हमारे गरीब मुस्लिम समाज के भाई बहन हैं उनके लिए सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि 30 करोड़ के आसपास जनधन योजना के खाते खुलवाए माननीय प्रधानमंत्री ने, तो वो वही उनके लिए काफी है, वो उससे बड़ा कोई सबूत नहीं है। और फिर भी अगर किसी के पास कोई सबूत नहीं है तो वो आराम से वहां के जो मान्यता प्राप्त व्यक्ति हैं, संभ्रांत व्यक्ति हैं, वही दो विटनेस चली जाए उनके साथ में, तो वो काफी है। ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ क्या है कि हमारी समाज के लोग बेचारे इतने शिक्षित नहीं है, उनको पढ़ने लिखने किसने नहीं दिया? भाजपा तो आज आई है ना 5-6 साल से, पढ़ने लिखने किसने नहीं दिया? जिन्होंने वोट लिया था उन्होंने इनको पढ़ने लिखने नहीं दिया कि आज ये बेचारे अपना ये जो कानून आया है इस एक्ट को पढ़ तो लें। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, इसमें देश से बाहर जाने वाली तो कोई बात ही नहीं है, इसमें देश में अंदर आने वाली बात है। ये नागरिकता संशोधन कानून जो बना है ये नागरिकता देने के लिए है, नागरिकता लेने के लिए नहीं है।